शहर की ताज़ा खबरें देखने के लिए INBCN NEWS को यूट्यूब पर लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें। गोवा से 20 युवकों को गोंडखैरी टोल टैक्स पर लाकर छोड़ा गया है। गोवा के जिंदल कंपनी में कार्यरत थे ये सभी युवक। लॉकडाउन के कारण गरीब मजदूरों के हाल बेहाल हो रहे हैं। कंपनी के मालिक भी प्रताड़ित कर रहे हैं। बिहार के 20 युवक गोवा के जिंदल कंपनी में काम करते थे, लेकिन उनके खाने की समस्या होने से कंपनी के मालिक को पैसा मांगा तो युवक पर लाठी बरसाई गई। युवकों ने डर कर गोवा से 40 किलोमीटर पैदल चलकर किसी निजी ट्रक के सहारे nagpur अमरावती राजमार्ग गोंडखैरी टोल टैक्स तक पहुंचाया। मजदूर युवकों से ट्रक चालक ने चौदह हजार रुपए लेकर छोड़ दिया। बेसहारा युवक फिर nagpur में फंसे। सभी मजदूर लोग वर्धामना में नहाने के लिए रुक गए तो दिखाई दिया भाईचारा राजमार्ग परिवहन सेवा के संस्थापक नरेंद्र मिश्रा व सामाजिक कार्यकर्ता सूरज वानखड़े ने इनके खाने की व गाड़ी से पहुंचाने की व्यवस्था की। रविवार को जामठा तक सभी को रवाना कर अपना सामाजिक दायित्व निभाया है।
अभी आज करीब करीब 12 बजे करीब हमने अपने ऑफिस के सामने आया तो वहाँ पे 19 से 20 आदमी गोवा से वो बिहार के लिए जा रहे थे। तो पता चला कि गोवा में जो जिंदल कंपनी में ठेकेदार के माध्यम से काम करते तो उन्होंने उनको 4 महीना की पेमेंट भी नहीं दिया। जब वो भूखे प्यासे मरने की नौबत आ गया लॉकडाउन की वजह से, तो पिछले 7 तारीख को उन्होंने गोवा से रात को सात शाम को भागे और इसके बाद उन्होंने रास्ते में 50 से 60-70 किलोमीटर दूर आए तो उन्होंने एक टेलर का सहारा लिया, जो टेलर वालों ने nagpur में कलमेश्वर फैक्ट्री जिंदल का माल लाया था। एक हज़ार रुपये के हिसाब से उन्होंने चौदह हज़ार पंद्रह हज़ार रुपये लिया। लेने के बाद वहाँ से कुछ हमारे साथियों ने उनको टोल टैक्स से मदद से आप यहाँ तक लाए। अब इसके पहले हमने कल समीर भाई जो यहाँ के विधायक हैं हिंगना विधानसभा के, हमसे उनसे भी निवेदन किया कि सर अगर जिला प्रशासन के तरफ से जिला वाइज जिला छोड़ने की एक अनुमति दे दी जाए, जो सरकार की इतनी बसेस हैं, पुलिस स्टेशन में इतनी गाड़ियाँ हैं, डग्गे हैं, सब कुछ हैं, तो सरकार की गाड़ियों से ये लोग आराम से खवासा बॉर्डर, आज nagpur एशिया का मध्य स्थान है, मध्य स्थान होने के नाते यहाँ पे प्रवासी मजदूर चारों तरफ से आते हैं। तो यहाँ पे मध्य प्रदेश महाराष्ट्र से जो यहाँ पर मध्य भारत nagpur में खड़े हैं, यहाँ से 100 किलोमीटर के दायरे में एमपी के बॉर्डर है, तो एमपी के बॉर्डर तक प्रशासन की गाड़ी स्वयं छोड़ सकती है। दिन में 100 से 200 लोग ज़्यादा से ज़्यादा इस रोड पे सफ़र करते हैं, जो गांव सॉरी शहर से निकल चुके हैं, हम उनके लिए अनुमति मांग रहा हूँ, ना कि जो घर से हैं उनको निकाल के ले जाना, इसकी अनुमति नहीं मांग रहा हूँ। अगर प्रशासन इसमें अनुमति दे देती है तो अपने हम ट्रांसपोर्ट संगठन के माध्यम से भाईचारा राजमार्ग परिवहन सेवा और ज्वाइंट एक्शन कमेटी के तरफ से हम सभी, सभी जो प्रवासी मजदूर आज सड़क पे आ गए हैं, हम उनको एमपी के खवासा बॉर्डर और इधर छिंदवाड़ा के बॉर्डर तक हम अपनी सेवा निःशुल्क सेवा देंगे। किसी का ट्रक ले लेंगे तो किसी से डीजल डलवा लेंगे तो कोई टोल टैक्स दे देगा। हम इस तरह से हम सेवा दे सकते हैं। भाईचारा राजमार्ग परिवहन सेवा के तरफ से सभी ट्रांसपोर्ट ट्रक चालक मालक की तरफ से हम निवेदन करेंगे, हाथ जोड़ेंगे कि आज की स्थिति में सबकी मदद की जाए। जो मजदूर सड़क बनाया है, जो मजदूर घर बनाया है, आज उसी को रहने के लिए छाया नहीं है, चलने के लिए रोड नहीं है।
ट्रक के नीचे दब रहे हैं, पटरी के नीचे दब रहे हैं, बच्चे रोड पे पैदा हो रहे हैं। इन सब स्थितियों को देखते हुए प्रशासन कहीं न कहीं नरमी बरते और एक अपना वीटो पावर यूज करे कि जो लोग रोड पे चल रहे हैं उनके लिए संगठन के माध्यम से, प्रशासन के माध्यम से उनको एक बॉर्डर से दूसरे बॉर्डर तक भेजने की व्यवस्था करे। यही हमारी मीडिया के माध्यम से अपील है। हम अपील नहीं, आशा करते हैं कि इस पर सरकार कुछ न कुछ संजना लेगी और गरीब मजदूरों को सेवा के लिए एक अवसर प्रदान करेगी। जय हिंद, जय भारत।
गोवा रोड ओड़खल बाज़ार से J S L W company Jindal उसमें हम लोग काम करते थे छः सात महीना से। इधर दो महीना, तीन महीना से पेमेंट हम लोग को नहीं रोक के रखा है। आजकल आजकल रोज़ बोलता था कि देंगे, अभी तक नहीं दिया है। उधर बीच बीच में खाने का दिक्कत होता था तो हफ़्ता में दो हज़ार या तीन हज़ार करके देता था। तो हम लोग मानते हैं दस, दो हज़ार, तीन हज़ार रुपये हफ़्ता में दस दिन पे खा जाते थे। अभी तक भी बोलता है कि पेमेंट देंगे देंगे, ये नहीं बोलता है कि नहीं देंगे, बाकी खाली बोलता है देंगे। रास्ते में हम लोग टेलर वालों को उसको पकड़े बेचारे को, तो वो जिंदाल कंपनी का यहाँ nagpur में माल लेके आया है। वो टेलर पे हम लोग बैठ के आए, वो हम लोग से एक एक हज़ार करके पैसा लिया था। हम लोग उसको तेरह हज़ार रुपया नकद दिए हैं और पैसा मांग रहा था तो हम लोग बोले भाई अभी हम लोग और कुछ दूर जाना है, पैसा है नहीं, इसमें हम लोग को जाना है और आगे हो सकता है नहीं व्यवस्था होगा तो अपना पैसा से हम लोग जाएँगे। वो ज़बरदस्ती बाकी किया नहीं, वो छोड़ दिया, बोला ठीक है जो दिया दिया जाओ।
भूषण यादव है, मैं बिहार भोजपुर जिला से रामडिहरा गांव से निवासी हूँ। मैं वड़खल में, में काम कर रहा था जिंदल कंपनी में, पाँच छः महीने से काम कर रहा था और इस बीच में तब तक लॉकडाउन हो गया। हम लोग को पैसा फंसा कर ठेकेदार रख दिया, नहीं दे रहा था, दो हज़ार तीन हज़ार करके दे रहा था। बीच में हम लोग पैसा मांगने के लिए स्ट्राइक किए तो लोकल बुला कर हम लोग को लाठी भी चार्ज करवाया। थाना हम लोग सभी थाना पर गए, थाना हम लोग तो कुछ नहीं मैं रिस्पॉन्स मिला, थाना कुछ नहीं बोला। उसके बाद हम लोग जान बचा कर अपना खाना नहीं, नहीं मिल रहा था, पैसा नहीं था, तो हम लोग जान बचा कर रात में निकले वहाँ से थाना से छुप के। हम लोग सात तारीख को निकले थे रात में सर, वहाँ से हम लोग पैदल आए सर, बधार में, बधार में जाकर चालीस किलोमीटर पैदल आए सर। तब हम लोग को एक रास्ता में गाड़ी मिला, ट्रे-, ट्रेलर, उसमें बैठ कर आए सर हम लोग पूना ना, nagpur. यहाँ पर आप लोग सर में जो ये है मेरे साथी संस्था वाले सर, ये हम लोग को मदद कर रहे हैं, हेल्प दे रहे हैं, मेरे घर जाने के लिए व्यवस्था कर रहे हैं सर, पूरा माने सेफ्टी के साथ हम लोग को व्यवस्था कर रहे हैं घर जाने के लिए सर।
INBCN NEWS के लिए वाड़ी से सुनील शेट्टी के साथ अभिषेक पानसी की रिपोर्ट।